LOTUS AYURVEDA INDIA में आपका स्वागत है। मैं हूं UtpalChaudhary। आज मैं बात करूंगा हरी धनिया से हटाएं कील-मुंहासों के दाग, जानें कैसे करना है इसका इस्तेमाल। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। चेहरे के दाग धब्बे किसी को पसंद नहीं आते हैं। आखिर इसमें लुक खराब होता है और पर्सनालिटी भी उभर कर नहीं आती है। यही कारण है कि ज़्यादातर लोग कील-मुंहासों के कारण हुए चेहरे के दाग धब्बों को रिमूव करने के लिए कई तरह के प्रोडक्ट्स यूज करते हैं। हालांकि कील-मुंहासों की वजह से दाग धब्बों को हटाने के लिए धनिया पत्ता का इस्तेमाल किया जा सकता है। इससे चेहरे पर एक नए किस्म की रौनक भी देखने को मिलती है। जाने चमकदार त्वचा पाने के लिए हरी धनिया का इस्तेमाल किस तरह किया जा सकता है। तो बनाने का तरीका पहले बता रहा हूँ आपको। दाग धब्बा रिमूव करने के लिए आपको एक एक चम्मच धनिया और लेमन ग्रास चाहिए। आप दोनों सामग्रियों को गर्म पानी में उबाल लें। 1 घंटे तक उबालने के बाद पानी को ठंडा होने दें। ठंडा होने पर दोनों सामग्रियों को एक ब्लेंडर की मदद से ब्लेंड कर लें। धनिया से बना पेस्ट तैयार है। हरा धनिया के रस साथ आप चाहें तो नींबू का रस भी मिक्स कर सकते हैं। यह भी दाग धब्बे और ब्लैक हेड्स रिमूव करने का काम करता है। अभी इस मिश्रण जो आपने बनाया है, रेडी है, उसको लगाने का तरीका आपको बता रहा हूँ कैसे आपको लगाने का है। धनिया का पेस्ट लगाने के लिए आपको सामान्य तरीकों से आजमाना चाहिए। सबसे पहले अपने चेहरे को अच्छी तरह से साफ कर लें, साथ ही गले के आसपास के हिस्से को भी क्लीन कर लें। बेटर रहेगा कि आप धो लेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। गले को धोएं और आपके फेस को धो लें। उसके बाद मिश्रण को अपनी उंगलियों के मदद से चेहरे के उन हिस्सों में लगाएं जहां जहां कील-मुंहासों की वजह से दाग धब्बे हो गए। अब इस मिश्रण को कुछ देर के लिए लगा रहने दें। करीब 20 से 30 मिनट के बाद मिश्रण सूख जाएगा। अच्छी तरह सूखने के बाद सादे पानी से चेहरे को धो लें। इसी तरह मिश्रण दूसरे मिश्रण को यानी नींबू और हरे धनिया के रस से मिश्रण को भी आपको अपने दाग धब्बों पर अप्लाई करना है। इस मिश्रण का इस्तेमाल रोजाना करें, आपके दाग धब्बे धीरे धीरे कम हो जाएंगे।
हरी धनिया फेस पैक के कुछ अन्य फायदे हैं, वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। हरी धनिया से बने फेस पैक से आपको कई अन्य तरह के लाभ भी मिलते हैं, जैसे ग्लोइंग स्किन मिलती है। दरअसल हरी धनिया में एंटीसेप्टिक गुण होता है, इसे अपने चेहरे पे अप्लाई करने से स्किन ग्लोइंग होती है। हालांकि ये भी माना जाता है कि हरी पत्तियों का सेवन करने से भी स्किन कई तरह के लाभ मिलते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि हरी धनिया का सेवन करने से एसिडिटी की समस्या कम होती है। एसिडिटी की वजह से कई तरह स्किन प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे चेहरे पर पिंपल, इचिंग आदि। इसी तरह इसकी मदद से ब्लैक हेड्स कम होते हैं। धनिया के पेस्ट को रेगुलर इस्तेमाल करने से ब्लैक हेड्स भी कम होते हैं। दरअसल साथ ही ये डेड सेल्स को भी ख़त्म करती है, स्किन को बेहतर बनाते हैं। इससे आपकी स्किन फ्रेश फील करती है। धनिया पत्ते के फेस पैक की मदद से स्किन रैशेस कम होते हैं और स्किन एक्सफोलिएट भी होती है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की घंटी बजा दें, जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिलेंगे। धन्यवाद।